Hello everyone, welcome to online prep. जैसा कि आप सभी लोग देख सकते हैं कि आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि BEd में सब्जेक्ट का चयन कैसे करते हैं, उसके क्या रूल्स एंड रेगुलेशन है, उसको जानने के लिए, डिटेल में समझने के लिए आप यहाँ देख सकते हैं मैंने ढेर सारे स्टेट यूनिवर्सिटी और सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ के एग्जाम्पल्स इसमें लिए हैं। आप इस वीडियो को अगर एंड तक देखेंगे तो आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि BEd कोर्स के दौरान आप सब्जेक्ट का चयन कैसे करते हैं, उसको चूज़ कैसे करते हैं। इसको स्टार्ट करने से पहले दो चीज़ जान लीजिए। जब आपका BEd में एडमिशन हो जाता है, ऑल ओवर इंडिया आप चाहे कहीं भी एडमिशन लेंगे, आपको BEd में दो सब्जेक्ट के नॉलेज रखनी पड़ती है। ये वो दो सब्जेक्ट होते हैं जिनमें आप फ्यूचर में टीचर बनना चाहते हैं या आप जिस सब्जेक्ट के टीचर बनना चाहते हैं, इसीलिए इसको सब्जेक्ट न कहकर टीचिंग सब्जेक्ट या pedagogy subject कहा जाता है। जो टीचिंग सब्जेक्ट फर्स्ट है, इसको एक बार आप समझ लेंगे। जो फर्स्ट होता है, ये ध्यान रखा जाता है कि ये आप अपने ग्रेजुएशन के सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग ही रखें और रखना चाहिए। ग्रेजुएशन का सब्जेक्ट का मतलब आप उसी सब्जेक्ट में टीचर माने जाते हैं जिस सब्जेक्ट में आपने ग्रेजुएशन किया है, चाहे वो B A, B S C, B com, चाहे जो भी डिग्री हो ग्रेजुएशन की। दूसरा सब्जेक्ट क्या होता है, वो डिपेंड करता है कि यूनिवर्सिटी आपको क्या अलाउ करती है, वहाँ के क्या रूल एंड रेगुलेशन है, जिसके बारे में आज हम लोग समझेंगे। सबसे पहले आप यहाँ देख सकते हैं ये चार्ट जो है पहले नंबर पे, ये डी डी यू गोरखपुर और सिद्धार्थ यूनिवर्सिटी का है, जहाँ पे ऐसे रूल एंड रेगुलेशन अप्लाई होते हैं। यहाँ देखेंगे जो सब्जेक्ट pedagogy के सब्जेक्ट होते हैं, आपको ये भी बता दें कि मान लीजिए आपने कोई सब्जेक्ट ले लिया, जैसे आपने एक पहला सब्जेक्ट ले लिया हिस्ट्री और दूसरा हिंदी, तो ऐसा नहीं है कि आपको पूरी हिस्ट्री पढ़नी पड़ेगी। BEd में आपको ये पढ़ाया जाता है कि how to teach history, how to teach Hindi, मतलब उस सब्जेक्ट को कैसे पढ़ाया जाए, ये चीज़ें आपको सिखाई जाती हैं। विषय नहीं पढ़ना होता है कि पूरा विषय आप पूरी हिस्ट्री पढ़नी होगी, ऐसा नहीं होता है। जब आप सब्जेक्ट चयन करते हैं एडमिशन के बाद, तो देखिए इस यूनिवर्सिटी का क्या रूल है ये देख लीजिए। इसमें पांच ग्रुप दिए गए हैं। इस पांच ग्रुप में अलग-अलग तरीके से, जैसे मान लीजिए किसी ने यहाँ से एक सब्जेक्ट उठाया इस ग्रुप डी से, और इसमें एक रूल होता है कि आप एक ग्रुप से दो सब्जेक्ट नहीं ले सकते हैं। जैसे जिसने सिविक्स ले लिया, तो अगर एक सोशल साइंस का सब्जेक्ट लेंगे तो एक लैंग्वेज लेनी पड़ेगी, वो हिंदी हो, इंग्लिश हो, कहीं-कहीं उर्दू और संस्कृत अवेलेबल होती है, तो उसमें से चूज़ करना होता है। तो जो पहला सब्जेक्ट आप लेते हैं वो अपने ग्रेजुएशन और अपने स्ट्रीम के अकॉर्डिंग लेते हैं। दूसरा जो होता है वो आपको यूनिवर्सिटी या आपके टीचर्स आपको बताएंगे कि इसके साथ कौन सा combination सब्जेक्ट का सही रहेगा। जैसे यहाँ देखिए, अगर ग्रुप सी में से कोई एक सब्जेक्ट पिक करता है मैथमेटिक्स, तो उसको दूसरा जो है वो साइंस लेना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए ए में साइंस है, इसको अभी यहाँ नहीं समझे तो दूसरे में समझिए। यहाँ आप देखिए ये M G K V P Mahatma Gandhi Kashi Vidyapeeth, जो कि वाराणसी में एक स्टेट यूनिवर्सिटी है, और जननायक चंद्रशेखर यूनिवर्सिटी बलिया के ये रूल एंड रेगुलेशन देखिए। यहाँ पे आपको चार ग्रुप मिलेंगे BEd में। अगर मान लीजिए जिसने हिस्ट्री ले लिया।
एक सब्जेक्ट, जैसा मैंने ऊपर एग्जाम्पल लिया, तब उसे एक लैंग्वेज लेनी पड़ेगी, वो हिंदी, संस्कृत और अंग्रेजी ले सकता है। हो सकता है उसे ग्रेजुएशन में हिंदी, संस्कृत, अंग्रेजी उसने नहीं पढ़ा हो, लेकिन उसको लेना पड़ेगा। गवर्नमेंट या गवर्नमेंट या जितने भी यूनिवर्सिटीज़ इस तरीके से आपको ट्रेन करती हैं कि आपके पास दो सब्जेक्ट का अच्छा नॉलेज हो और दो सब्जेक्ट आप पढ़ा सकें फ्यूचर में। आप वही सब्जेक्ट लेते हैं जिसमें आप पढ़ाने में कंफर्टेबल हो, क्योंकि ये सब्जेक्ट में आप अगर आप जिस भी यूनिवर्सिटी से हो, अगर आप वहाँ सेमेस्टर होगा तो एक सेमेस्टर आपको टीचिंग करानी पड़ती है, जिसको प्रैक्टिस टीचिंग कहते हैं। और कहीं ईयरली होगा तो वहाँ पे भी एक शॉर्ट ड्यूरेशन में आपको टीचिंग करानी पड़ती है। तो इन्हीं सब्जेक्ट में आप पढ़ाएंगे जो सब्जेक्ट आप अभी से लेते हैं। जैसे देखिए यहाँ पे ये भी लिखा है कि निम्न संवर्गों में से किन्हीं दो शब्दों का चयन करना है, जिसमें एक संवर्ग में से एक ही विषय का चयन करना है। आप एक ग्रुप में से दो सब्जेक्ट नहीं चूज कर सकते हैं। जैसे आप बायो और मैथ्स नहीं ले सकते हैं। अगर आप बायो लेते हैं तो आपको यहाँ पे साइंस लेना होगा। अभी नहीं समझ में आया होगा तभी एक बार और मैं बता दूंगा आगे। जैसे देखिए जो स्टूडेंट्स कॉमर्स के होंगे तो एक कॉमर्स लेंगे, ग्रुप सी से एक सब्जेक्ट कॉमर्स हो गया, दूसरे से उनका combination जो होता है वो होता है इकोनॉमिक्स का। इसी तरीके से जो होम साइंस की गर्ल्स होंगी जिनका ग्रेजुएशन में होम साइंस है, वो एक सब्जेक्ट होम साइंस लेंगे और दूसरा लैंग्वेज में से कोई एक ले सकते हैं या बायो में से कोई एक ले सकते हैं। उनके लिए ये चीज़ें रहती हैं। ये हर यूनिवर्सिटी और कॉलेज में थोड़ा सा वेरी करता है, तो जब आप जाएंगे तो वहाँ पे आपको बताया जाएगा। उसी तरीके से अगला एग्जाम्पल आप देख लीजिए, वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल यूनिवर्सिटी और महाराजा सुहेल देव यूनिवर्सिटी जो कि आजमगढ़ की है, वहाँ पे क्या रूल एंड रेगुलेशन है। यहाँ पे देखिए pedagogy subject फर्स्ट लिखा है, सेकंड लिखा है, वही जो मैं आप लोगों को पहले दिखाया कि आपको दो सब्जेक्ट लेने होते हैं। और यहाँ पे लिखा है एनी वन। जैसे फिजिकल साइंस का मतलब होता है जो साइंस, फिजिकल साइंस मतलब जिसने फिजिक्स केमिस्ट्री अगर अपने ग्रेजुएशन में पढ़ा है तो वो फिजिकल साइंस लेंगे, और उसके बाद इसमें से किसी एक को लेंगे सेकंड में से। देखिए आप ये देख सकते हैं कि यहाँ एनी वन लिखा है। जैसे मान लीजिए सोशल साइंस में से किसी सब्जेक्ट, कोई एक सब्जेक्ट ले लिया, सोशल साइंसेज में चार सब्जेक्ट होते हैं, हिस्ट्री, जैसे ये ऊपर लिखा था, यहाँ आप देख सकते हैं हिस्ट्री, ज्योग्राफी, सिविक्स और इकोनॉमिक्स। अगर आप इसमें से कोई एक सब्जेक्ट ले रहे हैं जो कि आपके ग्रेजुएशन में भी है, तो आपको लैंग्वेज में से कोई एक लैंग्वेज लेनी पड़ेगी। लेकिन ये ध्यान रखिएगा, कुछ कुछ यूनिवर्सिटीज़ दो ही लैंग्वेज देती हैं, कोई तीन देता है, कहीं कहीं पे कॉमर्स नहीं है। जैसे आप देख पाएंगे कि वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल यूनिवर्सिटी में कॉमर्स नहीं है, तो वो सोशल साइंस के अंदर ही अंतर्गत ही आ जाता है। उसी तरीके से बायोलॉजिकल साइंस वही लेते हैं जिनके ग्रेजुएशन में जूलॉजी और बॉटनी है। अब देखिए BHU का मैं यहाँ पे एग्जांपल आपको सेंट्रल यूनिवर्सिटी का भी बता दे रहा हूँ। यहाँ पे भी सेम वही है, आपको इतने सारे सब्जेक्ट दिए गए हैं, इसमें से दो पिक करने होते हैं। एक आप कोशिश करते हैं कि जो आपकी ग्रेजुएशन में हो, जैसे आपके ग्रेजुएशन में मैथमेटिक्स है तो आप मैथमेटिक्स ले लेंगे, दूसरा आपको साइंस लेना पड़ेगा, ये combination हो जाता है। फिजिकल साइंस का मतलब साइंस है जिसमें आप, आप फिजिक्स और केमिस्ट्री की बात करते हैं। उसके बाद यहाँ पे लाइफ साइंस है जिसका मतलब बायो है।
जैसे जिसने इकोनॉमिक्स ले लिया तो इकोनॉमिक्स के साथ वो कोई लैंग्वेज ले सकता है या सिविक्स ले सकता है, तो वो डिपेंड करता है, हर यूनिवर्सिटी के अलग अलग रूल एंड रेगुलेशन होते हैं। जैसे BBAU का देख लीजिए जो कि लखनऊ में है, यहाँ पे भी सेम है कि आप किसी एक जो स्कूल सब्जेक्ट ग्रुप है उससे एक ही सब्जेक्ट ले सकते हैं। अगर किसी ने यहाँ पे फिजिकल साइंस से एक सब्जेक्ट पिक किया तो वो दूसरे से कहीं कहीं पे वो लैंग्वेज ले सकता है। ये ध्यान रखिएगा, आप में से कोई बोलेगा कि सर मैं एक तो बीएससी किया हूँ तो मैं चाहता हूँ कि एक साइंस हो दूसरा लैंग्वेज हो, कहीं कहीं पे तो अलाउ है लेकिन हर जगह अलाउ नहीं है। इस चीज़ का आप लोग खासा ध्यान रखेंगे। आप जिस यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिए हैं वहाँ के अकॉर्डिंग आपको लेना होगा। जैसे M J P R U Bareilly Rohilkhand university का देख लीजिए, यहाँ पे भी इतने सारे नौ टीचिंग सब्जेक्ट्स हैं और इनमें से कोई दो लेने होंगे। जैसे जिसने होम साइंस ले लिया तो या तो वो उसके बाद बायो ले या तो हिंदी इंग्लिश संस्कृत ले। जिसने कॉमर्स ले लिया तो उसको सोशल स्टडीज़ का एक सब्जेक्ट या लैंग्वेज का एक सब्जेक्ट लेना पड़ेगा। ये इस तरीके से चीज़ें चलती हैं। तो आपने देखा कि ऐसा नहीं होता है कि मैंने ये सब्जेक्ट ले लिया तो सर ये ले सकता हूँ, सोशोलॉजी ले सकता हूँ। मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि स्कूल सब्जेक्ट क्या होते हैं जो कि आपके स्कूल में पढ़ाए जाते हैं। स्कूल का मतलब हाई स्कूल तक माना जाता है। और सब्जेक्ट combination क्या होता है उसके बारे में भी ऑलरेडी वीडियो हो, उसका लिंक जो है आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आपने यहाँ देखा कि सब्जेक्ट combination आप अपनी मर्जी से नहीं, आपके जो ग्रेजुएशन में सब्जेक्ट है उसके अकॉर्डिंग एज वेल एज जो यूनिवर्सिटी का रूल है उसके अकॉर्डिंग आपको चूज़ करना होता है। बिल्कुल आप ऐसा नहीं होता है कि मैं दो कोई सब्जेक्ट उठाना चाहता हूँ, एक लैंग्वेज लेना चाहता हूँ, एक साइंस साइंस लेना चाहता हूँ तो हो जाएगा। वो डिपेंड करेगा आपकी यूनिवर्सिटी पे। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी वो सभी स्टूडेंट्स के लिए जो लोग BEd करने जा रहे हैं, कर लिए हैं या कर रहे हैं, उन सभी लोगों के लिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और जो सब्जेक्ट आप लेते हैं उसी सब्जेक्ट में आप टीचर बनते हैं, वही सब्जेक्ट आपको इन फ्यूचर पढ़ाना होगा, प्रैक्टिस के दौरान भी पढ़ाना होगा और उसी के लिए आप कहीं अप्लाई करेंगे तो उसी सब्जेक्ट के टीचर माने जाएंगे। तो जो भी आप लोग सब्जेक्ट चूज़ करिएगा उसको ध्यान से, आपका उसमें इंटरेस्ट भी हो। जैसे पहला तो आपने ग्रेजुएशन पे ले लिया, दूसरा जो लेंगे जिसमें आपका इंटरेस्ट हो वही सब्जेक्ट आप चूज़ करेंगे। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी। I hope आप लोगों को समझ में आई होगी कि BEd में विषय का चयन कैसे करते हैं। और कोई अन्य जानकारी चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, हम लोग कोशिश करेंगे उस पर as soon as possible video आप लोगों को प्रोवाइड करने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास और वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and keep watching.